बेटी नयासा की ट्रोलिंग से काजोल को भी तकलीफ होती है जब भी नयासा किसी वज़ा से ट्रोल होती है तो काजोल का भी दिल तूटता है अपने इस दर्थ का खुला सा खुद काजोल ने एक इंटरव्यू में किया है और काजोल नयासा को ट्रोलिंग से बचने के लिए क बेटी को मिलने वाले बुरे कॉमेंट्स पर तकलीफ में आ जाती है नयासा की मम्मी जी हाँ ये सारी बाते 100% सच हैं क्योंकि अपनी इस तकलीफ का खुलासा खुद काजोल ने किया है जब भी नयासा को सोचल मेडिया पर ट्रॉल किया जाता है तो ये ट्रॉलिंग काजोल के दिल पर भी बिजली गिराती है अभी तो सब जानते हैं कि अजदेवगन और काजोल की लाडली नयासा देवगन बॉलिवड के मोस्ट पॉपलर स्टार किट्स में से एक है नयासा ने अभी तक फिल्मों में कदम नहीं रखा है फिर भी वो सोचल मेडिया पर स्टार किसी को नयासा का ड्रेसिंग सेंस पसंद नहीं आता तो किसी को उनका दोस्तों संग पाठी करने का अंदाज नयासा सबसे जादा ट्रोल तो अपने स्केन कलर की वज़ा से होती है कभी नयासा को उनके सावले कलर की वज़ा से लोगों के ताने सुनने को मिलते थे तो अब का गोरा रंग भी सवालों के घेरे में रहता है किसी ना किसी वज़ा से नयासा देवगन आए दिन ट्रॉल होती है और अब बेटी के इस ट्रॉलिंग पर का जोल ने अपनी चुपी तोड़ी है नयासा को सोचल मेडिया पर मिलने वाले नेगेटिव कॉमेंट्स को लेकर का जोल ने अपने एक इंटर्व्यू में खुल कर बात की है और बताया है कि अगर आप ट्रॉल हो रहे हैं तो मतलब आप फेमस है इस बारे में काजोल ने कहा कि अगर आपको ट्रॉल किया जाता है तो आप मशूर है ऐसा लगता है कि जब तक आपको ट्रॉल नहीं किया जाता तब तक आप फेमस नहीं होते इसके साथ ही काजोल कहती है कि वो हमेशा अपनी बेचिंग को ट्रॉलिंग की ब्राइटर साइट देखने के लिए इंस्पायर करती है काजोल ने कहा मैं उसे समझाती हूँ कि अगर एक इंसान आपको बोल रहा है कि ये खराब है तो इसमें से 10,000 लोग हैं जो सोचते हैं कि आप दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हैं और सबसे जरूरी बात ये है कि आप आईने में क्या देखते हैं इसके साथ ही काजोल ने ये भी बताया कि उन्होंने कई बार इन कॉमेंट्स को पढ़ा है सो में सिर्फ दो लोग ही बुरा भला बोलते हैं और वही हाईलाइट भी हो जाता है आपको बता दी के नयासा देवगर्म स्वेटजलान के गलियोन इंस्टिटूट अफ हाईर एजुकेशन से इंटरनाशनल होस्पिटालिटी के पढ़ाई कर रही है नयासा ने अभी तक बॉल्लिवूड में ट्रैब्यून नहीं किया है ब्यूर रिपोर्ट इट्वेनिफोर